आप सबका स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं internship के संबंध में, क्योंकि इसके बारे में बहुत से छात्रों ने हमसे सवाल पूछा था कि internship के बारे में हमको डिटेल में बताइए कि internship कितने समय का होता है, कहाँ से कर सकते हैं और अगर हम किसी अदर कॉलेज से internship करना चाहें तो इसके क्या-क्या रूल्स हैं और कैसे हम कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताएंगे internship के बारे में और इससे संबंधित जो भी रूल हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और ऐसे ही बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोस समय-समय पे पाते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। दोस्तों, जो BAMS होता है उसमें साढ़े चार साल आपको क्लासरूम स्टडी होती है और एक साल की internship होती है और इस internship को जो है रोटेटरी कंपलसरी internship कहा जाता है। यानी कि ये कंपलसरी भी है, आपको करना अनिवार्य भी है और रोटेटरी यानी कि आपको जो बारह महीने की internship होती है उसमें अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में आपको करना होता है, इसलिए कंपलसरी और रोटेटिंग internship इसे कहा जाता है। अभी जो BAMS का सिलेबस है उसमें आपको चार प्रोफेशनल में पढ़ाई होती है और साढ़े चार साल के बाद एक साल आपको internship करना होता है। जो साढ़े चार साल का सिलेबस है उसमें जो पहला है फर्स्ट प्रोफेशनल एक साल का है, जो सेकंड प्रोफेशनल है वो भी एक साल का है, थर्ड प्रोफेशनल भी एक साल का है और जो चौथा है फोर्थ प्रोफेशनल या फाइनल प्रोफेशनल वो डेढ़ साल का है। यानी कि टोटल जो है क्लासरूम स्टडी आपकी साढ़े चार साल की है और उसके बाद एक साल का internship करना अनिवार्य होता है। तो अब तो अब हम आपको डिटेल में बताते हैं internship के क्या-क्या रूल्स हैं। तो internship की शुरुआत होगी कब? internship की शुरुआत अगर आप जो चारों प्रोफेशनल हैं आप पास कर जाते हैं तभी आपके internship की शुरुआत होती है। और अगर आपकी किसी भी ईयर में सप्ली है तो जब तक आप चारों प्रोफेशनल को क्लियरली पास नहीं हो जाते तब तक आपकी internship शुरू नहीं हो सकती। तो internship के लिए जो सबसे पहली शर्त है वो है कि आपको सारे प्रोफेशनल क्लियर करने होंगे, यानी कि सब में पास होने होंगे। उसके बाद आपकी internship जो है स्टार्ट होगी। internship करने से पहले आप जिस स्टेट में करना चाहते हैं वहाँ पे आपको प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा उस स्टेट में, उसके बाद ही आपको internship के लिए अलाउ किया जाएगा। तो जो पहली शर्त है वो है कि आपको जो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन सबसे ज़रूरी है जिस स्टेट में आप करना चाहते हैं। जो internship है वो टोटल बारह महीने का होता है, जिसमें से छः महीने आपको वहाँ से करना होगा जहाँ पे आपने BAMS किया है, यानी कि आयुर्वेद से संबंधित जो छः महीने की internship है आपको उसी कॉलेज से करनी होगी। और जो बाकी छः महीने हैं वो आप किसी भी गवर्नमेंट की पीएचसी से, सीएचसी से या सिविल हॉस्पिटल से या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से आप कर सकते हैं। तो छः महीने आयुर्वेद की और छः महीने आपको किसी भी मॉडर्न के एलोपैथी हॉस्पिटल पे करनी होती है। <clears throat> लेकिन कुछ ऐसे भी राज्य हैं जहाँ पे आयुर्वेद चिकित्सकों को मॉडर्न हॉस्पिटल में जाने की परमिशन नहीं है। तो ऐसे केस में जो आपकी 12 महीने की internship है आपको आयुर्वेद कॉलेज या आयुर्वेद डिस्पेंसरी से पूरी करनी होगी। ऐसे केसेज में आपका शेड्यूल थोड़ा सा अलग होगा। internship में आपको किस किस विभाग में कितना समय देना है उसको भी हम डिटेल में आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे जो भी हम आपको ड्यूरेशन बताएंगे वो सी सी I am के द्वारा जो गजट नोटिफिकेशन हुआ है नवंबर 2016 का, उसके अनुसार हम आपको बताएंगे कि internship में कितना समय आपको देना है। तो जो अगर आपकी internship six month plus six month है, यानी कि छः महीने आयुर्वेद और छः महीने एलोपैथ की है, तो इसमें जो छः महीने में आपको आयुर्वेद की करनी है उसमें काय चिकित्सा में दो महीने करनी है, शल्य में एक महीने करनी है और शलाक्य में एक महीने करनी है, प्रसूति एवं स्त्री रोग में एक महीने करनी है, बाल रोग में पंद्रह दिन और पंचकर्म में पंद्रह दिन। तो टोटल जो है यहाँ पे छः सब्जेक्ट है जिसमें आपको छः महीने की internship करनी है। और इसके छः महीने के बाद आप जब मॉडर्न हॉस्पिटल में जाएंगे तो वहाँ पर आपको क्या-क्या करना है उसको भी हम देख लेते हैं। जो मॉडर्न हॉस्पिटल में आपको करना है उसमें है get acquainted with routine of the primary health centre and maintenance of their record, get acquainted with the disease more prevalent in rural and remote areas and their management, involve in teaching of health care methods to rural population and also various immunization programs, get acquainted with the routine work of the medical or non-medical staff of primary health center and always in contact with the staff in this period, get familiarized with the work of maintaining the relevant register like daily patient register, family planning register, surgical register and take active participation in different government health schemes of programs, participate actively in different national health programs implemented by state government and participate actively in casualty section of the hospital in identification of casualty and trauma cases and their first aid treatment and also procedures of referring such cases to the identified hospitals. तो जो छः महीने के internship है मॉडर्न हॉस्पिटल में, उसमें आपको कैजुअल्टी सेक्शन देखना है। कैजुअल्टी सेक्शन के अलावा जो वहाँ पर मेडिको लीगल केसेज आते हैं उनके पूरे प्रोसीजर्स को आपको देखना है। जो नेशनल हेल्थ प्रोग्राम है उसमें आपको सहयोग देना है और उसको सीखना है। जो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है उसको भी आपको देखना है और उसके साथ काम करना है। साथ में जो भी वहाँ के इंडोर है, ओपीडीज है, वहाँ पे सभी केस रिकॉर्ड्स मेंटेन करना, केस स्टडी करना, तो ये सारी ड्यूटीज जो है आपके internship में शामिल है। तो इस तरीके से जो छः महीने की आपकी मॉडर्न के हॉस्पिटल में जो आपकी internship होनी है तो उसमें आपको एलोपैथिक हॉस्पिटल में होने वाले सभी प्रोसीजर्स को, रूल्स रेगुलेशंस, इन सभी चीज़ों को आपको सीखना है। लेकिन अगर आप किसी ऐसे स्टेट से बिलोंग करते हैं जहां पर एलोपैथी प्रैक्टिस की अनुमति नहीं है, तो ऐसे केस में आपको जो 12 महीने की internship है या तो अपने कॉलेज से संबद्ध चिकित्सालय में पूरी करनी है या किसी अन्य आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में, तो उसका क्या ड्यूरेशन है वो भी हम देख लेते हैं। तो ऐसे मामलों में जो काय चिकित्सा है उसमें आपको 4 महीने ड्यूटी करनी है, शल्य में 2 महीने, शलाक्य में 2 महीने, प्रसूति एवं स्त्री रोग में 2 महीने, बाल रोग में 1 महीने और पंचकर्म में 1 महीने। तो ऐसे केसेज में आपको टोटल 12 महीने आयुर्वेद के चिकित्सालय में ही internship पूरी करनी है। तो ये हो गया internship की ड्यूरेशन और कितने महीने आपको किस विभाग में काम करना है। इसके बाद भी जो सबसे एक महत्वपूर्ण जो है सवाल बच्चों का आता है कि हम अगर किसी और कॉलेज से internship करना चाहें तो इसके क्या स्टेप्स हैं। तो इसके बारे में भी गैजेट नोटिफिकेशन में डिटेल में लिखा हुआ है, उसको भी हम देख लेते हैं कि आप अगर किसी अन्य यूनिवर्सिटी या कॉलेज से करना चाहें तो इसके क्या रूल हैं। इसी गैजेट में पार्ट 3 सेक्शन 4 का जो नाइन्थ पॉइंट है माइग्रेशन ऑफ internship, इसमें क्या-क्या करना है। Migration of internship shall be with the consent of both college and university in case of migration is between the college and two different universities. In case of migration is only between colleges of the same university, the consent of both the college shall be required. The migration shall be accepted by the university on the production of the character certificate issued by the institute or college and application forwarded by the college and university with a no objection certificate as the case may. यानी कि आप किसी ऐसे कॉलेज से internship करना चाहते हैं जो कि सेम यूनिवर्सिटी के अंदर आता है, यानी कि आप जहाँ पढ़ते हैं और जहाँ आप internship करना चाहते हैं, तो ऐसे में सिर्फ इन दोनों कॉलेज की ही एनओसी आपको चाहिए। दोनों कॉलेज से आप एनओसी लेकर आप दूसरे कॉलेज से internship कर सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी ऐसे कॉलेज से internship करना चाहते हैं जो किसी अदर यूनिवर्सिटी के क्षेत्र में आती है, तो आपको दोनों कॉलेज के अलावा दोनों यूनिवर्सिटी से भी एनओसी लेनी होगी और साथ में कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी लेना होगा और सबमिट करना होगा। इस प्रकार से आप जो है किसी अदर कॉलेज से या अदर यूनिवर्सिटी से आप internship कर सकते हैं। तो आज का यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसे अधिक से अधिक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।